जय हिंद दोस्तों, आज हम ये प्राचीन भारत का जो हमारा CHAPTER है वो 6 CHAPTER देखेंगे, जिसमें हम लोग जैन धर्म के बारे में पढ़ेंगे। चलिए देखते हैं इसको। देखिए, जैन धर्म जो है हमारे जो, अ, एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो इसका एक एक पॉइंट को बहुत अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। देखिए, ये सभी जो भी है इसमें सभी फैक्ट है, तो फैक्ट के तरीके से उसको अच्छे से याद रखना है हम लोग को। तो इसमें जो है उसको हम लोग देख लेते हैं क्या-क्या फैक्ट है। देखिए, जैन धर्म के जो संस्थापक हैं और प्रथम तीर्थंकर जो हैं वो ऋषभ, ये ऋषभ देव थे, ठीक है। ऋषभ देव को याद रखेंगे। ये जैन धर्म हम लोग पढ़ रहे हैं अभी, जैन धर्म जिसके संस्थापक और प्रथम तीर्थंकर ऋषभ देव। और ते-, तेईसवें जो तीर्थंकर हैं यहाँ पे पार्श्वनाथ, ठीक है। ये कहाँ के हैं? काशी के इक्ष्वाकु वंशीय राजा अश्वसेन के, के पुत्र थे। तो ये याद रखना है आपको, तेईसवें तीर्थंकर जो थे वो पार्श्वनाथ थे। और इनके द्वारा जो दी गई शिक्षा थी वो क्या-क्या थी? देखिए, पहला हिंसा ना करना, सदा सत्य बोलना, चोरी ना करना और संपत्ति ना रखना। तो ये इनके द्वारा दी गई शिक्षा है। किनके द्वारा? ये पार्श्वनाथ के द्वारा। उसके बाद आते हैं मह-, महावीर, ठीक है, जो कि ये, अ, महावीर जो स्वामी हैं, महावीर स्वामी, इनका जो है वो 24वें तीर्थंकर हैं और मुख्य भूमिका जो होता है इसको आगे बढ़ाने में वो यही रहते हैं और ये आखिरी तीर्थंकर भी हैं। तो देखिए, म-, ये महावीर स्वामी जो हैं जैन धर्म के 24वें और अंतिम तीर्थंकर हैं। इनका जन्म जो है 540 ईसा पूर्व, ईसा पूर्व ये कुंडल ग्राम वैशाली में होता है, ठीक है। और इनके पिता जो हैं सिद्धार्थ गात्रिक कुल के सरदार थे और जो इनकी माता थी वो त्रिशला लिच्छवी राजा चेटक की बहन थी। तो ये इतना इनके बारे में याद रखना ही पड़ेगा, ठीक है। और महावीर की जो, आ, पत्नी है उनका नाम है यहाँ पे यशोदा और जो पुत्र थे इनकी अनुजा प्रियदर्शनी। महावीर के बचपन का नाम क्या था, इस तरीके से प्रश्न आता है, तो उनका बचपन का नाम था वर्धमान। तो इतना चीज़ों को याद रखना है। इसमें सभी जितने भी ये, ये हाईलाइट किया हूँ ये सभी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, इसको अच्छे से आपको याद रखना है।
देखिए आगे देखते हैं, तीस वर्ष के उम्र में इन्होंने क्या किया था, अपने माता पिता की इनकी मृत्यु के पश्चात बड़े भाई, जो इनका बड़े भाई हैं नंदी वर्धन, ठीक है, इनसे अनुमति लेकर के इन्होंने संन्यास जीवन को एक तरीके से स्वीकार कर लिया था। फिर वहाँ उसके बाद से बारह वर्षों की कठिन तपस्या के बाद से महावीर को याद रखेंगे ये जृंभिक के समीप जो ऋजुपालिका नदी है ना उसके तट पर साल वृक्ष, याद रखेंगे साल वृक्ष है, साल वृक्ष के नीचे तपस्या करते हुए उनको ज्ञान की प्राप्ति होती है। ज्ञान की प्राप्ति होने के बाद से महावीर को जिन का एक तरीके से जिन कहते हैं, जिन का मतलब है यहाँ पे विजेता, अपने इंद्रियों को जीतने वाला विजेता। तो इसके बाद से इनको क्या होता है, ज्ञान की प्राप्ति होती है। तो कई बार ऐसे प्रश्न में आता है कि कौन सी नदी के तट पर या फिर कौन से वृक्ष के नीचे उन्होंने तपस्या किया था, तो याद रखेंगे ये ऋजुपालिका नदी के तट पर और साल वृक्ष के नीचे। महावीर ने अपना जो उपदेश दिया था वो प्राकृत भाषा में, ठीक है, यानी कि अर्धमागधी जिसको कहते हैं वो भाषा में उन्होंने अपना उपदेश दिया था। और महावीर के प्रथम जो अनुयायी थे उनके दामाद जामिल, जामिल जो थे वो महावीर के प्रथम अनुयायी थे एक तरीके से, जिसको शिष्य कहते हैं, ठीक है। तो ये जो इसमें जो इस CHAPTER में अभी हम लोग इतना ही देखेंगे क्योंकि हम लोग को और ये वीडियो टाइम पे अपलोड भी करना है और थोड़ा सा मतलब टाइम का मैनेजमेंट थोड़ा इसमें प्रॉब्लम हो रहा है। बाकी कल जो है, कल के डेट पे मैं इसका पूरा कंप्लीट कर लूँगा और बुद्ध को भी हम लोग इस बुद्ध को भी हम लोग बहुत अच्छे से कंप्लीट करेंगे कल अ, अगले जो वीडियो है, ठीक है, उसमें करेंगे। क्योंकि आज थोड़ा सा समय उस तरीके से नहीं हो पाया है क्योंकि अ, बहुत सारी चीज़ें इसमें खुद काम भी करना है अपने को और स्टडी भी है, फिर यूट्यूब का वीडियो बनाना रहता है, तो थोड़ा सा इसमें मैनेजमेंट क्या है थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है, बाकी ये हो जाएगा, ठीक है। अगला जो वीडियो आएगा उसमें आपको कंप्लीट सारा चीज़ मिल जाएगा। इसको अभी टाइम पे अपलोड करना है, इसलिए इसको हम लोगों को क्या है, इसमें जो फैक्ट है उसको आप इतना थोड़ा सा हल्का भी लगे अच्छे से याद कर लेंगे इतने को, तो लगातार बस इसी तरीके से आप बने रहेंगे ना, अ, हर एक दिन अपना पंद्रह मिनट बीस मिनट आधा घंटा मान लीजिए टाइम निकालते हैं तो आपका एक एक CHAPTER लगभग कंप्लीट होगा। किसी दिन ही ऐसा होता है कि थोड़ा सा मैनेजमेंट, जो टाइमिंग का मैनेजमेंट होता है उसमें प्रॉब्लम होता है, बाकी समय तो लगभग सभी CHAPTER कंप्लीट हो ही रहा है, ठीक है। चलिए देखते हैं एक बार और फटाफट देख लेते हैं इसको।
देखिए जो ये जो जैन धर्म के संस्थापक जो हैं और प्रथम तीर्थंकर हैं वो ऋषभदेव हैं। इनका ये, ये याद रखना है, ऋषभदेव को याद रखना है, ठीक है। और तेईसवें तीर्थंकर है पार्श्वनाथ, जिनका जन्म काशी इक्ष्वाकु वंशीय राजा अश्वसेन के, के पुत्र थे। इन, इतना ज़्यादा याद नहीं रखना है, अगर आपको रखना है तो ये रख, रखना है कि तेईसवें जो तीर्थंकर थे वो पार्श्वनाथ थे। इनके द्वारा दी गई शिक्षा, पांचवा शिक्षा जुड़ेगा महावीर के आने के बाद से, हम लोग उसको आगे पढ़ेंगे, ठीक है। अभी इनका जो है चार शिक्षा इन्होंने दी थी। पहला है इसमें हिंसा नहीं करना है, सदा सत्य बोलना है, चोरी नहीं करना है और संपत्ति नहीं रखना है, ठीक है, संपत्ति नहीं रखना है, ठीक है। जैन धर्म में थोड़ा सा ध्यान देंगे इस संपत्ति नहीं रखने के बारे में। कभी-कभी ऐसा होता है, मतलब नॉर्मली ऐसा होता ही है कि जिस धर्म में जिस चीज़ का ज्ञान दिया गया है उसके विपरीत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आगे। यहाँ पे किसी का भी ऐसा एक तरीके से आलोचना नहीं हो रहा है, है ना। देखते हैं आगे, चलिए इसको। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें जो यहाँ पे चौबीसवें एवं अंतिम जो तीर्थंकर हैं वह हमारे कौन है? महावीर स्वामी, ठीक है। इनको याद रखेंगे। और इनका जो जन्म है वो 540 ईस्वी पूर्व, ईसा पूर्व। और ये कुंडल ग्राम वैशाली, इनके पिता का नाम क्या है? सिद्धार्थ। और ये ज्ञात्रिक कुल के सरदार थे। और ये, ये इनकी माता त्रिशला लिच्छवी राजा चेटक की बहन थी, इसको याद रखना है। इनकी पत्नी का नाम था यशोदा और पुत्री कौन थी? अनुजा प्रियदर्शनी। महावीर के बचपन का नाम वर्धमान। और ये तीस वर्ष के उम्र में ही इन्होंने क्या कर दिया, फिर संन्यास, एक तरीके से संन्यास इन्होंने ले लिया था। इनका जो भाई का नाम क्या था? नंदीवर्धन, ठीक है। और बारह वर्ष तक ये तप, तपस्या करते हैं। कहाँ पे करते हैं? जृंभिक, ठीक है। कौन सी नदी के पास? ऋजुपालिका नदी के तट पर। और कौन से वृक्ष के नीचे? साल वृक्ष के नीचे, ठीक है। उसके बाद से इनका जो उपदेश है वो कौन से उपदेश, कौन से लैंग्वेज में दिए थे? तो प्राकृत या फिर अर्धमागधी। महावीर के प्रथम अनुयायी कौन थे? तो इन्हीं के दामाद जामिल। तो इतनी सारी बातें बस आज के डेट में अगर आप पाँच से दस मिनट में अगर इतनी सारी बातें याद रख सकते हैं, इतने को अगर रात भर आप रिवाइज कर सकते हैं, अच्छे से याद कर सकते हैं, दिमाग में बैठा सकते हैं, तो भी कोई इसमें आ, गलत नहीं है। अगला वीडियो में आपको और भी थोड़ी सी जानकारी और मिल जाएगी, तो क्या है थोड़ा सा माइंड सेटअप हो जाएगा, नहीं तो एक साथ इसमें बहुत सारी जानकारियाँ हैं, ठीक है, उससे फिर दिमाग घूमने लगता है। तो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, उसमें हम लोग पूरा कंप्लीट कर लेंगे इसको, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद।